अगर आपने जून 2022 एग्जामिनेशन के लिए असाइनमेंट मार्च, अप्रैल, मई, जून या फिर जुलाई में सबमिट किया था तो आपके असाइनमेंट का जो स्टेटस है इसका बहुत ही बड़ा Update आया है, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट के असाइनमेंट का स्टेटस Update किया गया है। और इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। साथ ही में अगर आपने असाइनमेंट को सबमिट कर दिया था और जब आप स्टेटस चेक करते हैं तो यहाँ पर आपको बताया जाता है स्टेटस not found या फिर इनरोलमेंट नंबर not found, तो ऐसे में आपको क्या करना होगा, इन सब चीज़ों के बारे में जानने के लिए वीडियो को कंप्लीट देखिए। और आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे nd channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को आप विजिट कीजिए। अगर कंटेंट आपको पसंद में आता है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया गया है। असाइनमेंट का स्टेटस चेक करने के लिए आपको इस वाले वेबसाइट पर आना होगा, इसका लिंक नीचे दिया गया है। यहाँ पर आप इनरोलमेंट नंबर डालेंगे, प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके असाइनमेंट का स्टेटस इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जून 2022 एग्जामिनेशन के लिए जिन्होंने असाइनमेंट को सबमिट किया था उनके असाइनमेंट का स्टेटस Update किया गया है और इसका जो Update है वो 7 सितंबर को आया था और इनके 6 सब्जेक्ट का असाइनमेंट का स्टेटस Update किया गया है। साथ ही में इनका आप देख सकते हैं इनके जो है सभी सब्जेक्ट का स्टेटस Update कर दिया गया है और एक Update जो है 6 सितंबर को भी आया था, बीएससीजी प्रोग्राम के स्टूडेंट है और इनका जो मैंने आपको दिखाया इनका प्रोग्राम कोड आप देख सकते हैं। साथ ही में इनका आप देख सकते हैं MEC प्रोग्राम के स्टूडेंट है और इनके असाइनमेंट का स्टेटस 5 सितंबर को Update हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जून 2022 एग्जामिनेशन के लिए स्टेटस को Update किया गया है। इनका आप देख सकते हैं 1 सितंबर को इनका असाइनमेंट का स्टेटस Update हुआ है, 4 सब्जेक्ट का MEG प्रोग्राम के स्टूडेंट है। कहने का मतलब ये है कि जिन्होंने भी जून 2022 एग्जामिनेशन के लिए असाइनमेंट को सबमिट किया है तो उनमें से बहुत सारे स्टूडेंट का असाइनमेंट का स्टेटस Update कर दिया गया है। इनका भी आप देख सकते हैं इनका जो है फर्स्ट और सेकंड सितंबर को असाइनमेंट का स्टेटस Update हुआ है, बीकॉम जी प्रोग्राम के स्टूडेंट है। और इसके अलावा इनका आप देख सकते हैं बीएजी प्रोग्राम के स्टूडेंट है और इनके जो है 5 सब्जेक्ट का असाइनमेंट का स्टेटस Update किया गया। साथ ही में इनका आप देख सकते हैं इनका जो है 24 अगस्त को Update हुआ है, इनका 25 अगस्त को Update हुआ है और इनका 26 अगस्त को Update हुआ है। और इनका देख सकते हैं इनका भी 26 अगस्त को ही असाइनमेंट का स्टेटस Update किया गया है, MAH प्रोग्राम के स्टूडेंट है। और यहाँ पर आपने गौर किया होगा तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि जो सभी में यहाँ पर स्टेटस है इसमें आपको बताया जाता है रिसीव टू बी प्रोसेस्ड, इसका मतलब ये है। या फिर अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरीके से बताया जाएगा रिसीव्ड एंड इन प्रोसेस, तो इसका मतलब ये है कि अभी जो आपका असाइनमेंट है वो Checking Process में है, इसको अभी पूरी तरीके से चेक नहीं किया गया है। और जब यहाँ स्टेटस में इस तरीके से लिखा हुआ आ जाता है check grade card status for detail, तो उसके बाद आपको ग्रेड कार्ड को चेक करना होगा। ग्रेड कार्ड जब आप चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको असाइनमेंट का नंबर लेफ्ट साइड में बता दिया जाता है।
और साथ ही में अभी आपको इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि यहाँ पर स्टार्टिंग में आपके जो है सभी सब्जेक्ट का असाइनमेंट का स्टेटस Update नहीं होता है। स्टार्टिंग में दो सब्जेक्ट, चार सब्जेक्ट या फिर छः सब्जेक्ट का स्टेटस Update होगा। तो ऐसे में आपको परेशान नहीं होना है। अगर कोई भी सब्जेक्ट का स्टेटस आपका Update नहीं होता है तो आप इंतजार कीजिए, आपका जो पेंडिंग सब्जेक्ट है उसका भी स्टेटस Update हो जाएगा। और अब बात करते हैं कि जब आप असाइनमेंट का स्टेटस चेक करते हैं तो यहाँ पर आपको बताया जाता है सबमिशन स्टेटस not found. तो इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब ये है कि अभी जो आपका असाइनमेंट का स्टेटस है वो वेबसाइट पर Update नहीं किया गया है। अभी जो आपका असाइनमेंट है वो Checking Process में है और वो जिस भी मेथड में आपने सबमिट किया है वो रखा हुआ है। और यहाँ पर ये कब तक आएगा और कब तक ये Update हो जाएगा तो उसके रिगार्डिंग आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि IGNOU में जो Assignment Checking का प्रोसेस है उसमें बहुत ज़्यादा समय लगता है और आपका जो असाइनमेंट है वो कई प्रोसेस में चेक किया जाता है। तो अगर यहाँ पर इस तरीके से रेड कलर में लिखा हुआ आ रहा है तो आपको परेशान नहीं होना है, आपको वेट करना है, आपके जो असाइनमेंट का स्टेटस है वो Update कर दिया जाएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसमें आपको और भी डिटेल में पता चल जाएगा। तो ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने जून 2022 एग्जामिनेशन के लिए असाइनमेंट को सबमिट किया है वो अपना अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो अब आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके कितने सब्जेक्ट का असाइनमेंट का स्टेटस Update हो चुका है और कितने सब्जेक्ट का स्टेटस पेंडिंग है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं।